देखो इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया हुआ है। In a 25 KVA, KVA तुम्हें पता है कि पावर होती है, कौन सी पावर होती है हमारे पास, ये एपरेंट पावर होती है, राइट। और एपरेंट पावर का हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है, V मल्टीप्लाइड बाय I। अब इसके बाद इसमें इन्होंने क्या दिया हुआ है, 500 टर्न्स ऑन प्राइमरी। 500 टर्न्स ऑन प्राइमरी का मतलब है हमारे पास N1 है और ये क्या है हमारे पास 40 टर्न्स ऑन सेकेंडरी मतलब N2 है। Primary is connected to 3000 volt, मतलब हमें V1 की वैल्यू दे दी कितनी, 3000 वोल्ट दे दी और हमें फ्रीक्वेंसी दे दी। अब हमें प्राइमरी करंट मतलब I1 की वैल्यू निकालनी है और हमें I2 की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले पे आ जाते हैं हम। ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो वाला फॉर्मूला था E2 by E1 is equal to N2 by N1 is equal to I1 by I2। I1 की भी वैल्यू चाहिए हमें, I2 की भी वैल्यू चाहिए। हमारे पास N2 भी है, N1 भी है, तो अब हमारे पास एक और वैल्यू होनी चाहिए, राइट। तो हमारे पास यहाँ से तो आएगी नहीं, बट हमारे पास पावर का फॉर्मूला है। पावर का क्या फॉर्मूला होता है, S is equal to V multiplied by I, यही होता है, राइट। तो अगर मेरे पास S है तो ये V1 है और V1 है तो करंट भी कितना होगा, I1 होगा। S की वैल्यू हमें कितनी दी हुई है, 25 के वी ए, तो ये कितना हो गया 25 मल्टीप्लाइड बाय 1000, किलो को कन्वर्ट करेंगे तो V1 की वैल्यू गिवन है 3000, यहाँ से हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, I1 की वैल्यू आ जाएगी। अब हमारे पास I1 की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, N2 हमें पता है और N1 भी हमें पता है, तो यहाँ से क्या हमारे पास I2 की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद हमसे क्या पूछा हुआ है, सेकेंडरी EMF। EMF मतलब क्या है हमारे पास E2, E1 और V1 हमेशा क्या होते हैं, इक्वल। तो V1 की वैल्यू गिवन है दैट इज 3000 वोल्ट है, E1 पता है, N2 पता है, N1 पता है, तो यहाँ से क्या हमारे पास E2 आ जाएगी, राइट। नेक्स्ट हमें पूछा है maximum flux in the core. Maximum flux के लिए तुम्हें क्या चाहिए, EMF equation. EMF equation of transformer वो क्या कहता है, E1 is equal to 4.44 N1 F phi M। तो E1 पता है हमें, 4.44 पता है, N1 पता है, फ्रीक्वेंसी पता है, तो यहाँ से हमारे पास फाई एम की वैल्यू आ जाएगी, करेक्ट।